हाँ तो नमस्कार प्यारे साथियों, dj sir classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है, अभिनंदन है। हम बात कर रहे थे राजस्थान के इतिहास की। राजस्थान के इतिहास के अंतर्गत हम पढ़ रहे थे मारवाड़ रियासत। मारवाड़ रियासत में काफ़ी कुछ हमने मोटा राजा उदय सिंह तक की चर्चाएं कर ली थी और उदय सिंह के बारे में पढ़ने के पश्चात उसके बाद जो शासक बनता है प्यारे दोस्त, सूर सिंह। कौन बनता है? सूर सिंह की चर्चा करेंगे। सूर सिंह कौन बनेगा? सूर सिंह या राव सूर सिंह जिसे कहते हैं। पर दोस्तों सूर सिंह शासक बनता है। सूर सिंह पंद्रह सौ पंचानवे से लेकर सोलह सौ उन्नीस तक शासन करता है। पंद्रह सौ पंचानवे से लेकर सोलह सौ उन्नीस तक शासन करता है। कौन करता है भाई? सूर सिंह। कहाँ का? मारवाड़ का। क्या पढ़ रहे हैं हम? मारवाड़ रियासत। क्या पढ़ रहे हैं? मारवाड़, मारवाड़ का इतिहास। मारवाड़ रियासत चल रही है, मारवाड़ रियासत में बात कर रहे हैं सिंह की। ठीक है, सूर सिंह के बारे में कहा जाता है, क्या जानकारियां मिलती हैं हमें सूर सिंह के बारे में? जब जानकारियां प्राप्त करें चलिएगा देखिएगा प्यारे साथियों, सूर सिंह ने वैसे तो कोई विशेष कार्य नहीं किया। अकबर ने इसे सवाई राजा की उपाधि से सम्मानित किया या उपाधि दी। राज्याभिषेक इसका लाहौर में हुआ। इसका राज्याभिषेक की बात करें, की बात करें राज्याभिषेक का राज्याभिषेक कहाँ हुआ भाई? लाहौर में, लाहौर में। ठीक है, और बात करें अकबर के द्वारा, किसके द्वारा? अकबर, अकबर ने, अकबर ने इसे सवाई राजा की उपाधि दी। कौन सी राजा की उपाधि दी? सवाई राजा की उपाधि दी। सवाई, सवाई राजा की उपाधि दी। ठीक है, सवाई राजा की उपाधि देकर कहा जाता है, इससे संबोधित किया जाता है किसके द्वारा? अकबर के द्वारा। किसको? सूर सिंह को। सूर सिंह के बारे में कहा जाता है प्यारे दोस्तों, कंडीशन ये होती है कि अकबर जहांगीर के समकालीन था। ये के समकालीन था, इसके समकालीन कहा जाता है अकबर और जहांगीर के समकालीन था। तेरह सौ सोलह सौ तेरह में कहा जाता है, तेरह सौ मेवाड़ अभियान के समय सूर सिंह खुर्रम के साथ भी दिया था भाई। जब सोलह सौ तेरह से लेकर सोलह सौ पंद्रह तक जो खुर्रम के द्वारा किसके मेवाड़ अभियान पर गया था, उसके साथ भी सूर सिंह गया था। कौन गया था? खुर्रम। के समकालीन, समकालीन मुगल बादशाह, समकालीन मुगल बादशाह की चर्चा करें, कौन था भाई? एक तो अकबर और जहांगीर, अकबर और जहांगीर, ये दोनों इसके समकालीन बादशाह थे। और बात करें तो मेवाड़ अभियान की बात करें तो प्यारे दोस्तों ये इसके जहांगीर के खुर्रम के साथ इसके मेवाड़ अभियान पर भी गया था। खुर्रम के साथ 1613 से 1615 के मध्य मेवाड़ अभियान पर गया, मेवाड़ अभियान पर गया। ठीक है, ये सूर सिंह जी थे और ये मेवाड़ के अभियान पर भी साथ देते हैं। किसका? मुगलों का साथ देते हैं। मुगलों से क्योंकि संधियां कर ही ली थी, ने अधीनता स्वीकार कर ही ली थी। मोटा राजा उदय सिंह के द्वारा जो प्रथम व्यक्ति माना जाता है जो मुगलों की अधीनता स्वीकार करने वाला प्रथम शासक कौन माना जाता है? मारवाड़ का मोटा राजा उदय सिंह, और जो राव चंद्रसेन का भाई हुआ करता था, बड़ा भाई था, लेकिन अधीनता स्वीकार कर लेता है। चंद्रसेन कभी अधीनता स्वीकार नहीं करता, कई बार भटकता भटकता इधर उधर भटकता रहा, लेकिन कभी अधीनता स्वीकार नहीं की। किसके द्वारा? भाई चंद्रसेन के द्वारा। उसके बाद शासक बनता है वो कौन बनता है? मोटा राजा उदय सिंह। उदय सिंह के पश्चात ये शासक बनता है सूर। चलिएगा अब बात करने जा रहे हैं प्यारे साथियों, क्या बात करने जा रहे हैं कि सूरज सूर सागर तालाब और मेहरानगढ़ दुर्ग में मोती महल का निर्माण करवाया। इसने क्या करवाया? एक तो सूर सागर तालाब, सूर सागर तालाब का निर्माण करवाया, तालाब का निर्माण करवाया, ठीक है, कहाँ पर? जोधपुर में। उसके बाद मोती महल, कब भाई? मोती महल, मोती महल का निर्माण करवाया। मोती महल कहाँ पर? मेहरानगढ़ में, मेहरानगढ़ दुर्ग में, ठीक है, मेहरानगढ़ दुर्ग में मोती महल का निर्माण करवाया। किसके द्वारा करवाया गया? ये सूर सागर, सूर सिंह के द्वारा करवाया गया। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। इसके बाद जो शासक बनता है प्यारे साथियों, कौन बनता है? गज सिंह। कौन बनता है? गज सिंह। और गज सिंह के बारे में भी कोई विशेष जानकारी नहीं मिलती। अब गज सिंह की बात करें, गज सिंह, गज सिंह शासक बनता है कहाँ का? मारवाड़ का। गज सिंह शासक बन जाता है, कब बनता है प्यारे दोस्तों? 1619 में। 1619 से लेकर 1638 तक शासक करता है। कहाँ से? 1619 से लेकर 1638 तक।
सोलह सौ उन्नीस से लेकर सोलह सौ अड़तीस तक शासन करता है। कहाँ तक शासन करता है भाई? सोलह सौ उन्नीस से लेकर सोलह सौ अड़तीस करता है आपका गज सिंह। अब बात करें तो इसके शासन काल में क्या हुआ, एक तो इसके जहांगीर ने इसे दल थम्बन की उपाधि दी थी। इसकी उपाधि की बात करें, किसकी उपाधि, उपाधि की बात करें तो जहांगीर ने, किसने? जहांगीर ने इसे दल थम्बन की, जहांगीर ने इसे दल थम्बन, दल थम्बन की उपाधि दी। चलेगा, जहांगीर के द्वारा इसे दल थम्बन की उपाधि दी जाती है। किसको? गज सिंह को। और गज सिंह को उपाधि देने के साथ साथ प्यारे दोस्तों कहा जाता है अहमदनगर सेना खरीदने खदेड़ने के कारण वो भी क्यों दी गई थी इसको, अहमदनगर अभियान के दौरान कहा जाता है कि इसने सेना को खदेड़ दिया था और खदेड़ देने के कारण जहांगीर इससे प्रभावित होता है। प्रभावित होने के साथ प्यारे दोस्तों क्या होती है, इसे दल थम्बन की उपाधि दी जाती है। कौन से क्यों दी जाती है भाई? अहमद अहमद नगर से सेना खदेड़ने के कारण क्यों दी जाती है उपाधि? अहमदनगर अभियान के दौरान या से, यहाँ से अहमदनगर से सेना खदेड़ने के कारण इससे। गज सिंह का बड़ा बेटा अमर सिंह था और छोटा बेटा जसवंत सिंह था। कौन था भाई? अमर सिंह और जसवंत सिंह। ठीक है, अब क्या होता है कि अमर सिंह को तो नागौर की जागीर दे देता है ये शासक। किसको बनाता है? एक पत्नी हुआ करती थी, उस पत्नी के प्रभाव में आकर, पत्नी क्या थी, एक प्रेमिका थी, और प्रेमिका थी अनारकली ऐसा कुछ नाम था उसका। भाई इसकी प्रेमिका की प्रभाव में आकर कहा जाता है कि जसवंत सिंह से पटा लेता है। पटा लेने के पश्चात बहुत स्नेह करने लग जाता है। प्रेमिका से सबसे ज़्यादा बात किसकी मानती है कि भाई उसकी गर्लफ्रेंड की मानता है कि, तो उसको जाके चरण वरण स्पर्श करता है। चरण स्पर्श करके एक दिन बातों ही बातों में तो पटा लेता है किसको, कि माता को, माता क्या इसकी पिता की गर्लफ्रेंड को पटा लेता है। और उसी कहा जाता है कालांतर में उसी से एक मांग कर देता है, ये बस एक छोटी सी मांग है कि आपसे कि क्या मेरे को राजा बनवा दीजिए। बड़ा तो कि अमर सिंह है वो बनेगा राजा, बड़ा तो अमर सिंह है कि वो बनेगा राजा, नहीं।
कैसे भी करके बनाओ, आपकी मर्जी। कहा जाता है कि ये जो इसकी प्रेमिका थी, किसकी? गज सिंह की प्रेमिका थी, ये गज सिंह से मांग करती है कि भाई अब आप वृद्ध अवस्था में जा रहे हैं, उत्तराधिकारी घोषित करना है, तो उत्तराधिकारी किसको घोषित करें? को घोषित करें? अमर सिंह है अपना तो बड़ा बेटा अमर सिंह है, और अमर सिंह को करना है नहीं, जसवंत सिंह छोटा वाला बेटा है, राजा बना तो बनाएंगे। जसवंत सिंह छोटा है भले ही, लेकिन राजा कौन बने? जसवंत सिंह। ठीक है, कहा जाता है प्यारे दोस्त प्रकार से ये जसवंत सिंह को अमर सिंह के बीच में, लेकिन कहा जाता है क्या कंडीशन होती है? कंडीशन यही होती है कि नागौर इसको दे दिया जाता है अमर सिंह को, और बाद में मान जाता है कौन? गज सिंह उसकी बात मान जाता है। जसवंत सिंह कहाँ का? जोधपुर का राजा कौन बन जाता है? ये दो पुत्र थे के गज सिंह के पुत्र तो बहुत हुआ करते हैं इनके, लेकिन मुख्य जो बात कर रहे हैं गज सिंह, गज सिंह, गज सिंह, गज सिंह के पुत्र, के पुत्र कितने हैं? दो। दो पुत्र कौन कौन से? एक तो अमर सिंह, कौन? अमर सिंह, और एक, एक कौन है भाई? एक का नाम है जसवंत सिंह, जसवंत सिंह। ये बड़ा था और ये छोटा है। ठीक है, दोनों कंडीशन क्या है? इसको तो नागौर का शासक बना दिया जाता है, क्या दे दिया जाता है? इसको नागौर दे दिया जाता है, नागौर का शासक बना दिया जाता है। इसको, ये छोटी जगह थी भाई, और इसको जोधपुर का बनाया जाता है। कहाँ का बनाया जाता है? जोधपुर का। कहाँ का बनाया जाता है भाई? मारवाड़ का शासक किसको? जसवंत को बनाया जाता है। तो ये याद रखना। और यही अमर सिंह था जिसके बारे में आपको ध्यान होगा प्यारे दोस्तों, इसे नागौर के शासक बन गया ये कौन? अमर सिंह की बात करें तो अमर सिंह की थोड़ी सी चर्चा करें। अमर सिंह, अमर सिंह के समय ही आपको पता है कि मतीरे की राड़ हुई थी, मतीरे की राड़ हुई थी बीकानेर का। यहाँ पर बात करें, किसकी बात करें? अमर सिंह की बात करें। यहाँ पर मारवाड़ का नागौर का शासक नागौर, और नागौर का शासक कौन है भाई? अमर सिंह आपका। और इधर बीकानेर, किसकी बात करें? बीकानेर। बीकानेर का शासक था कर्ण सिंह। कौन था? कर्ण सिंह। कर्ण सिंह बीकानेर का। यहाँ पर अमर सिंह, अमर सिंह। अमर सिंह में कहा जाता है कि इधर नागौर की सीमा और इधर बीकानेर की सीमा की सीमा। और यहाँ पर एक गांव था, और इस गांव में कहा जाता है किसान रहता था। किसान के खेत में एक बेल लगाई, बीज बोया यहाँ पर, और ये बेलड़ी किसकी? मतीरे की बेलड़ी इस तरीके से दूसरे के बीकानेर के शासक के हाथ चली गई, और बीकानेर के शासक के यहाँ चली जाती है। यहाँ पर क्या आ जाता है इसमें? मतीरा। क्या आ जाता है भाई? मतीरा आ जाता है। तो अब ये वाला इधर वाले किसान तो कहे कि हमारी, और इधर वाले किसान कहे हमारी। इस मतीरे के लेकर, इस मतीरे किसको लेकर? मतीरे को लेकर मतीरे को लेकर क्या लड़ाई हो जाती है अमर सिंह और कर्ण सिंह के बीच में हो जाती है। ये देखो सीमा है, ये ये बीच में किसकी सीमा है? बीकानेर और नागौर की सीमा है। यहाँ पर मतीरा बोता है नागौर का किसान और ये कहाँ चली जाती है बेल? बीकानेर के किसान के खेत में चली जाती है और वहां पर इसका क्या आ जाता है? मतीरा आ जाता है। तो इसके चक्कर में कहा जाता है कि दोनों के बीच में लड़ाई हो जाती है और लड़ाई हो जाने के पश्चात प्यारे दोस्तों कौन सी लड़ाई होती है? मतीरे की। अमर सिंह की बात करें, अमर सिंह कहाँ का? नागौर का। बात करें नागौर, और इसी के समय कहा जाता है अमर सिंह की थोड़ी सी चर्चाएं कर देता हूँ मैं। ये शाहजादा ने इसे नागौर की जागीर दी थी, ये विशेष रूप से ध्यान रखना है। के द्वारा, के पिता के द्वारा दी गई थी। का उपनाम क्या था? उपनाम ये कई बार पूछा जाता है भी। शाहजहां ने, शाहजहां ने, शाहजहां क्या इसके बाप ने दी थी सिंह, ठीक है। इसे नागौर की जागीर प्राप्त हुई, जागीर प्राप्त हुई, ठीक है। शाहजहां का के पश्चात का उपनाम, उप नाम की बात करें पहले दोस्तों तो क्या कहा जाता? कटार का धनी, कटार का धनी कहा जाता है। क्या कहा जाता है भाई? कटार का धनी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? थोड़ी सी चर्चा करेंगे इसकी। कटार का धनी कहा जाता है। मतीरे की राड़ की बात करें, मतीरे की राड़, मतीरे की राड़, मतीरे की राड़ का मतलब लड़ाई होता है, राजस्थानी भाषा का शब्द है राड़ का मतलब लड़ाई होता है, या मतीरे के लिए हुई तो कहा जाता है सोलह, ये कब होती है? सोलह सौ चौवालीस में। कब होती है? सोलह सौ चौवालीस में। किस किस के बीच होती है? कर्ण सिंह और अमर सिंह के बीच। और इसमें विजय कौन हुआ इसका कहा जाता है कि अमर सिंह। अमर सिंह कहाँ का? नागौर का। कहाँ का भाई? नागौर का। वर्सेज कर्ण सिंह। कर्ण सिंह कहाँ का? कर्ण सिंह कहाँ का भाई? बीकानेर का। कहाँ का? बीकानेर का। दोनों राजा लड़ पड़े, ठीक है। इस एक खरबूजे के या मतीरे के, वैसे तो वाटरमेलन जो कहते हैं आप, वाटरमेलन या तरबूज की बेल कहते हैं, लेकिन हमारे यहाँ तो गांव में तो खरबूजे को ये मतीरा कहते हैं भाई, ठीक है। इसमें धारियाँ होती है। चलिएगा बात करें तो कहा जाता है कि नागौर और अमर सिंह के बीच, नागौर के अमर सिंह और कर्ण सिंह के बीच ये होती है। अमर सिंह ने शाहजहां के साले।
ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। अब क्या होता है इसी दौरान, इसी दौरान क्या कंडीशन होती है? कंडीशन ये होती है कि नागौर दरबार, दिल्ली दरबार लगा हुआ था, शाहजहाँ का दरबार लगा हुआ था, शाहजहाँ का दरबार लगा हुआ था, तो बीकानेर का जो कर्ण सिंह था, यही कर्ण सिंह से बदला लेना चाहता था, भाई हार हारा या जीता ये दोनों के बीच में। ठीक है, कंडीशन क्या है? कहा जाता है कि ये दिल्ली दरबार में उपस्थित, जहाँ शाहजहाँ के दरबार में उपस्थित होता आगरा में, ठीक है, शाहजहाँ के दरबार में आगरा में उपस्थित होता तो कहा जाता है शाहजहाँ के साला तो सलावत खां। कौन था? सलावत खां। सलावत खां वही वित्त मंत्री हुआ करता था, वहाँ का बढ़िया मंत्री होता था, और उसको ये पटा लेता है कौन? कर्ण सिंह। कहा जाता है कि ये अमर सिंह भी, अमर सिंह नागौर वाला कुछ दिनों की छुट्टियां लेकर शाहजहाँ से कहाँ आ जाता है? ये नागौर आ जाता है। नागौर आ जाने के पश्चात उसको पटा लेता है बातचीतों में। देखो कि अमर सिंह की बात आई जाती है, अमर सिंह दोनों से नमस्कार नमस्ते नमस्ते करते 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 कहा जाता है एक दिन नज़दीकियाँ हो जाती है। किससे? सलावत खां था का साला था, शाहजहाँ का साला था, का शाहजहाँ का साला था सलावत खां। और सलावत खां की नज़दीकियाँ हो जाती है किससे? कर्ण सिंह। कर्ण सिंह आपस में उसको चढ़ा था कि बात ऐसी है कि जो अमर सिंह ने ये आपको कि सम्मान नहीं देता, ये बात है। कभी राम राम किया उसने? दो चार दिन में इसने राम राम कर लिया, और मैं कितना सम्मान देता हूँ आपका, कितना आदर करता हूँ, आप वित्त मंत्री हो, अर्थात राज्य के वित्त मंत्री हो, आपको सलाम करना चाहिए, दुआ सलाम करना चाहिए। बात है किसी यहाँ यार की सही बात है कि मेरे से राम राम भी नहीं करता, मेरी तरफ देखता भी नहीं है कि ये तो बात ऐसी। तो क्या कंडीशन होती है? एक दिन जब ये छुट्टियां लेकर गया था कि देखो कि अभी बीस दिन हो गए, बीस दिन होने वाले हैं कि अभी कि वो अभी तक यहाँ नहीं आ रहा, अरे कि वो मेरे से छुट्टियां लेकर गया है। सलावत खां की इससे कह देता है कर्ण सिंह से कि अभी वो मेरे से छुट्टियां लेकर गया है। कौन? अमर सिंह। छुट्टियां मनाने गया है कि वो बीस दिन की छुट्टियां लेकर। अरे साहब बीस दिन हो गए कि बीस दिन कहाँ, बीस दिन क्या आज पच्चीस दिन हो गए। कितने दिन हो गए? पच्चीस दिन हो गए। कैसे हो गए? अरे हाँ कि और अभी तक नहीं आया, नहीं आया साहब, शिकायत करनी चाहिए शाहजहाँ से। हाँ किसी ने लेटर लिखा, लेटर लिखा तो लेटर का कोई जवाब नहीं आया। तीस पैंतीस दिन में कहा जाता है जब वो वापस आया, कौन? देखो कि ये तुम्हारी बेइज्जती, दो दो लेटर भेज दिए तुमने, आपने दो दो लेटर भेज दिए किसको? अमर सिंह को, और उसका कोई रिप्लाई नहीं आया। कर्ण सिंह चढ़ा रहा है अमर सिंह को, सॉरी सलावत खां को, के साले को, शाहजहां के साले को, कहाँ बैठकर? आगरा के दरबार में बैठकर।
ये अब होगी ना बात की, क्या कोई कदर वदर नहीं है कि आपकी वित्त मंत्री हो, आप इतने बड़े पद पर हो, तो हम तो आपके सम्मान करते हैं, लेकिन ये अमर सिंह आपका सम्मान उम्मान नहीं करता। की बात ऐसी है कि ये कि ऐसी कैसी क्या, ठीक है। अब ऐसी बात है तो क्या बात करें भाई, तो बात ऐसी है। अब क्या करें, तो एक दिन अमर सिंह आ ही जाता है, तीस पैंतीस दिन बाद आया, तो ये देखो कि अब आ गया, देखना कि अभी तुम्हारी तरफ देखेगा भी नहीं, आपकी तरफ देखेगा भी नहीं। और वही हुआ, अमर सिंह सीधा सट्ट कहाँ गया, शाहजहां की तरफ जाने लगा। तो बगल में बैठा बैठा कौन, सलावत खां ने गंवार कह दिया, किससे, अमर सिंह से। और अमर सिंह ने तुरंत कटार निकाली और उसके गले को रेत दिया वहीं। प्यारे दोस्तों, किसके, सलावत खां। वहीं पर कटार से किसको, सलावत खां को मार देता है, शाहजहां के साले को मार देता है कौन, अमर सिंह। और इसी कारण कहा जाता है फिर आगे बढ़ता है, आगे बढ़ने के पश्चात जब शाहजहां की ओर वो चलता है कि अब तुम्हारे का कि शाहजहां, किसी बात मैं उसके पहले ही शाहजहां को मार दूं, क्यों उसके साड़े को मार दिया मैंने, अब तो कि शाहजहां मारेगा, तो उसके पहले अपन उसको मार देते हैं शाहजहां को। कहा जाता है वो भाग कर शाहजहां की तरफ बढ़ता है और शाहजहां वहां से आओ देखता ताओ नहीं देखता, कहा जाता है हरम की ओर बढ़ता है। और हरम की ओर बढ़ने के पश्चात वहां पर औरतें थी, औरतों में आपको पता है कि राजपूती योद्धा औरतों की जाते नहीं, तो इधर तो नहीं आएगा कम से कम। तो कहा जाता है कि शाहजहां कूद कर औरतों के बीच में भग जाता है, जोर से कटार की फेंक कर मांगता मारता है अमर सिंह, लेकिन खंबे पर निशान पड़ जाता है। प्यारे दोस्तों, खंबा बीच में आ जाने के कारण वहां पर शाहजहां बच जाता है, शाहजहां की फाइल खत्म कर देता कौन, कौन प्यारे दोस्तों, ये अमर सिंह। और कहा जाता है प्यारे दोस्तों वहीं से अब क्या करें अमर सिंह, इसका एक मित्र था कि बात यह है कि अब दुर्ग में कैसे यहाँ से दिल्ली से फरार कैसे हुए, तो इसके घोड़े को ऊपर महल से ही कूदवा देता है, ऊपर से महल से कूदवा देता है। बादल था इसके घोड़े का नाम, अमर सिंह के घोड़े का नाम क्या था, बादल था। और बादल के साथ ऊपर से कूद कर कहा जाता है ये फरार हो जाता है। फरार हो जाने के पश्चात कहाँ जाता है, मारवाड़ आ जाता है प्यारे दोस्त, मारवाड़ आ जाता है, नागौर आ जाता है। इस प्रकार से कहा जाता है इसको क्या कहा जाता है, कटार का धनी कहा जाता है। अपनी कटार के बल पर वो पता गए निकला था, उसके गंवार कहने वाला था वो, तो गए निकला, वार भी नहीं बोला उसने, जिसके पहले तो उसको मार दिया, इसको सलावत खां, और वहीं पर ढेर कर दिया। और सारे राजा जो बैठे थे, ये हमारा नंबर नहीं आ जाए, उसको मार रहा था, तो सारे राजा उठ उठ के भगने लगे वहां से राज दरबार से। कितना निर्भीक होगा, कितना निडर होगा, भरे दरबार में सभी राजाओं के बीच में एकदम कटार का वार किया और वहीं पर सलावत खां को, जिसको शाहजहां का साला हुआ करता, और फिर शाहजहां को भी मारने के लिए इतना खतरनाक आदमी होता। ठीक है प्यारे दोस्तों।
तो इसको कटार का धनी कहा जाता है प्यारे दोस्तों। अपनी कटार के माध्यम से, कटार के द्वारा, इसकी कटार बहुत खतरनाक हुआ करती थी और इसी कारण कटार का धनी कहा जाता है। तो अमर सिंह अपने घोड़े बादल सहित कूद कर भाग गया। इसका घोड़ा कौन सा था? अमर सिंह का घोड़ा कौन सा था? अमर सिंह का घोड़ा कौन सा था? बादल। कौन था? बादल। ठीक है, याद रखना, यहाँ पर लिख देता हूं मैं। अमर सिंह ने, अमर सिंह ने शाहजहां के साले सलावत खां, सलावत खां को गंवार कहने पर, गंवार का मतलब पढ़ा लिखा नहीं, बिना पढ़ा लिखा, गंवार कहने पर, कहने पर आगरा दरबार में शाहजहां के, शाहजहां के आगरा दरबार में मौत के घाट उतार दिया, मौत के घाट उतार दिया, उतार दिया। इतना खतरनाक निर्भीक व्यक्ति था भाई। सलावत खां को मार दिया भरे दरबार में, के द्वारा, अमर सिंह के द्वारा। और अमर सिंह, अमर सिंह अपने घोड़े बादल की घोड़े बादल पर बैठकर महल से कूदकर भाग गया। अमर सिंह घोड़े बादल पर, घोड़े का नाम क्या है? बादल पर बैठकर महल से कूदकर, महल से कूदकर भाग गया। ठीक है, महल से कूदकर भाग गया, फरार हो गया और वो देखते ही रह गए। ठीक है, और जिस दरवाजे से ये भागा था उस दरवाजे को क्या कहा जाता था? बुखारा दरवाजा। जिस दरवाजे से, जिस दरवाजे से, दरवाजे से, दरवाजे से अमर सिंह भागा था, अमर सिंह भागा, वह दरवाजा बुखारा दरवाजा था। कौन सा? बुखारा दरवाजा था। दरवाजा भाई बुखारा, बुखारा आगरे के किले का था, बुखारा दरवाजा था, ठीक है। और कहा जाता है इसके बाद इस दरवाजे को बंद करवा दिया जाता है। क्या? इस दरवाजे को कभी खोला ही नहीं, पूरी सल्तनत काल में ही नहीं खोला गया। फिर बाद में अंग्रेज आए, अंग्रेजों ने इस दरवाजे को खोला और उसी समय से इस दरवाजे का नाम ही अमर सिंह दरवाजा पड़ गया। क्या पड़ गया? उसके बाद इस दरवाजे का नाम अमर सिंह दरवाजा पड़ गया। इसके बाद, इस घटना के बाद, इसके बाद इस दरवाजे का नाम, इस दरवाजे का नाम, दरवाजे का नाम अमर सिंह दरवाजा रखा गया, अमर सिंह दरवाजा रखा, ठीक है। अब भी वो अमर सिंह दरवाजे के नाम से ही जाना जाता है। के नाम से जाना जाता है भाई? अमर सिंह दरवाजा के नाम से जाना जाता है, याद रखना, तो याद रह जाएगा। और क्या ध्यान रखोगे भाई अमर सिंह की? चलिए, अमर सिंह की सोलह खंभों की छतरी नागौर में बनी हुई है। अमर सिंह की सोलह खंभों की छतरी नागौर में बनी हुई है, नागौर में स्थित है, ठीक है। कहाँ पर स्थित है भाई? नागौर में स्थित है। अमर सिंह की सोलह खंभों की छतरी कहाँ पर बनी हुई है? नागौर में स्थित है। लेकिन कहा जाता है कि बाद में क्या कंडीशनें होती है, कंडीशन वो होती है कि अमर सिंह को के मित्र के द्वारा बुलाया जाता है और मित्र के कहने पर ये चला जाता है और मित्र के विश्वासघात करने के कारण मार दिया जाता है। प्यारे दोस्त, क्या कर दिया जाता है? मार दिया जाता है, ठीक है। और मार देने के कारण का क्या मार दिया जाता है? ये भोजन पर बुलाया जाता है, भोजन पर बुलाने के पश्चात ये आता है तो सोता है तो उठता ही नहीं है, ऐसा मान्यता है कि जह क्या जाता है, मरवा दिया जाता है। अब बात करने जा रहे हैं हम, किसकी बात करने जा रहे हैं प्यारे दोस्तों? हम जो बात करने जा रहे हैं जसवंत सिंह की बात करने जा रहे हैं, जसवंत सिंह।
ठीक है, तो कहा जाता है कि यहाँ पर शासक जसवंत सिंह कहाँ पर, जोधपुर का तो शासक बनता है वो अमर सिंह बीच में आ गया था, कहाँ नागौर भेज दिया था उसको, थोड़ा सा प्लेस लेके गया था। ठीक है प्यारे दोस्तों, तो अब जसवंत सिंह मारवाड़ का शासक। जसवंत सिंह यहाँ पर कहा जाता है गज सिंह की मृत्यु के पश्चात 1638 में, कब? 1638 में शासक बनता है और 1638 से लेकर 78 तक शासक रहता है। कहाँ तक? 1638 से लेकर 78 तक ये शासक रहता। बहुत इंटेलिजेंट आदमी था। कौन? जसवंत सिंह। ठीक है प्यारे दोस्तों, विशेष ध्यान रखना है, बहुत इंटेलिजेंट आदमी था, इंटेलिजेंट के साथ साथ ही बहुत अच्छे व्यक्तित्व का धनी भी था। कौन? जसवंत। बात रखी। चलो आज के लिए इतना ही काफ़ी प्यारे दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जसवंत सिंह के बारे में क्लास में पढ़ते हैं। ठीक है, जय हिंद, जय भारत।